तो एक छोटी सी टॉपिक बाल्य अवस्था की विशेषताएं और बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या होता है। तो छोटे छोटे कुछ क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं, जैसे कि चारों जो अवस्थाएं, किशोरावस्था, सॉरी शैशवावस्था, बाल अवस्था, किशोरावस्था, तो इन सब के बारे में भी छोटी छोटी विशेषताएं पूछी जा सकती है। तो फटाफट से डिस्कस कर लेंगे इस वीडियो में बाल्यावस्था की विशेषता क्या है और बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप क्या होता है। तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले जान जाइए कि किशोरा सॉरी बाल्यावस्था कहते किसे, छः से बारह साल। कुछ किताबों में पाँच से बारह साल भी देता है, लेकिन छः से पाँच के बाद लिखा होगा, ठीक है। तो छः से बारह साल की अवस्था को किशोरावस्था। अब बिल्कुल आपको याद करना है अपने घर के किसी ऐसे बच्चे के बारे में जिसकी उम्र पाँच से लेकर बारह साल के बीच में हो, ठीक है। कोई भी हो सकता है, आपका भतीजा, भांजा, आपका छोटा भाई, दीदी का लड़का, कोई भी हो सकता है, तो आप उसको याद करिए, ठीक है। अब देखिए, विद्वानों ने बाल अवस्था को छः से बारह वर्ष तक का माना है। इस प्रकार से शैशवावस्था एवं किशोरावस्था, ठीक है। तो शैशवावस्था कौन सा है भाई? छः साल से पहले की अवस्था शैशवावस्था और बारह साल के बाद की अवस्था को किशोरावस्था। तो शैशवावस्था एवं किशोरावस्था के मध्य की अवस्था को बाल्यावस्था कहा जाता है। शैशवावस्था पूरी करने के बाद बालक बाल्यावस्था में प्रवेश करता है। अब यहाँ देखिए, शैशवावस्था में बालक का शरीर और मन दोनों अविकसित दशा में होता है, बहुत नाजुक होते हैं। वह प्रत्येक बात के लिए दूसरों पर निर्भर रहता है। कैसे भाई? जैसे कि सीढ़ियों पर चढ़ना हो, बालक शैशवावस्था में नहीं चल पाएगा, ठीक है, कहीं बाहर जाना हो तो नहीं जा पाएगा। लेकिन अब यहाँ क्या होता है, बाल्यावस्था में जैसे ही बाल्यावस्था में बालक प्रवेश करता है, वो थोड़ा बहुत आत्मनिर्भर होने लगता है, उसकी गतिविधियों का दायरा बढ़ जाता है। यानी कि वो बच्चा जो पहले केवल बेडरूम में खेला करता था, बिस्तर पर खेला करता था, अब वो नीचे आके खेलना, पार्क में दौड़ना, सीढ़ियों पर चढ़ने की कोशिश करना, खिलौने के पास जाना, you know, शीशे, कंघी, ये सब छूना, तो ये सब उसकी थोड़ी सी अवस्थाएं बढ़ जाती हैं, उसकी गतिविधियां बढ़ जाती हैं, ठीक है। तो बाल्यावस्था मतलब सिंपल से आप समझ सकते हैं छः से बारह साल। अब ये देखिए, किलपैट्रिक ने बाल्यावस्था को क्या कहा, प्रतिद्वंद्वता का काल माना गया है, माना है, ठीक है। जबकि कुप्पू स्वामी के अनुसार बाल्यावस्था में अनेकों परिवर्तन देखा जा सक देखे जा सकते हैं, ठीक है। तो बाल्यावस्था का मतलब छः से बारह साल, इसमें आपने देखा कि ये शैशवावस्था के बाद और किशोरावस्था से पहले की का अवस्था है। और शैशवावस्था में शेष अवस्था में शरीर और मन दोनों अविकसित दशा में होते हैं, वह प्रत्येक बात के लिए दूसरे पर निर्भर करता है, परंतु बाल्यावस्था में प्रवेश करने के बाद बालक आत्मनिर्भर होने लगता है। तो ये थोड़ी सी इसकी अर्थ हो गई। अब जल्दी से इसकी थोड़ी सी विशेषता देखते हैं। तो शारीरिक तथा मानसिक में स्थिरता, ठीक है। अब वो थोड़ी चीज़ों को समझना लगे, समझने लगेगा, उसको कह दिया जाए उसे नहीं छूना है तो वो चीज़ों को थोड़ा समझने लगेगा, तो शारीरिक और मानसिक मानसिक विकास में स्थिरता आ जाएगी। और दूसरा मानसिक योग्यताओं का विकास, और बातों को समझने लगेगा, बातों को जानने की कोशिश करेगा, ठीक है। प्रबल जिज्ञासा की प्रकृति, प्रबल जिज्ञासा के प्रति मतलब छः से बारह साल का बच्चा, आप देखिएगा वो हर चीज़ जानने की कोशिश करेगा। सूरज लाल है तो क्यों लाल है, आसमान में तारे हैं तो क्यों तारे हैं, ऐसा है तो क्यों ऐसा है, वैसा है तो क्यों ऐसा है। तो प्रबल जिज्ञासा की प्रकृति हो जाएगी, हर चीज़ वो जानने की कोशिश करेगा। और चौथा है दोस्तों, वास्तविक जगत से सम, संबंध सामूहिक। अब देखिए इसमें क्या होगा कि वो थोड़ा सा लोगों के बीच में रहना, जैसे कि दादा दादी के पास रहना, नाना नानी के पास रहना, बुआ जी चाचू के पास रहना, तो उसका वास्तविक जगह से संबंध हो जाएगा और सामूहिक रूप से रहना पसंद करेगा। नेक्स्ट दोस्तों, खेल कूदों में भाग लेने की प्रवृत्ति, सीढ़ियों से कूदने की कोशिश करना, ठीक है, छत, बिस्तर से, सोफे से कूदने की कोशिश करना, तो खेल कूद में उसकी थोड़ी सी रुचि बढ़ जाएगी। रचनात्मक कार्यों में रुचि, इधर से उधर करना, कभी आटा सानने की कोशिश करना, तो ये सारी चीज़ें बढ़ती जाती हैं छः से बारह साल में। आप बस हेडिंग्स देखिए, बाकी तो आपको स्वयं ही लिख सकते हैं। आत्मनिर्भरता होना, आत्मनिर्भरता मैंने बताया आपको, वो कोशिश करेगा कि स्वयं से सीढ़ियों से उतर जाए, कोशिश करेगा स्वयं से बाल झाड़ने की कोशिश, स्वयं से शूज़ पहनने की, चप्पल पहनने की कोशिश करेगा। औपचारिक शिक्षा प्रारंभ, अब छः से बारह साल के बच्चों को हम लोग औपचारिक शिक्षा शुरू कर देते हैं, A for apple, B for ball, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें उसको बताना शुरू कर देता है, क्योंकि इससे पहले भी शुरू हो जाता है, मगर हाँ बाल्यावस्था में ये सारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं। स्कूल्स भी जाने लगते हैं बच्चे, ठीक है। और प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा का मतलब क्या होता है कि अपने कज़न्स के साथ, अपने सिबलिंग्स के साथ, अपने भाई बहन के साथ एक प्रतिस्पर्धा हो जाती है, ठीक है, कि मेरे पापा, मेरे मम्मी, मेरी मम्मी मुझे ज़्यादा प्यार करती है, तो इस प्रकार की एक प्रतिस्पर्धा हो जाती है, ठीक है। आ, मेरा, मेरे, मेरे कपड़े ज़्यादा अच्छे हैं, मेरे खिलौने ज़्यादा अच्छे हैं, तो इस प्रकार की प्रतिस्पर्धा की भावना उत्पन्न हो जाती है बाल्य अवस्था में, ठीक है। तो अब देखिए इसी को इंग्लिश में लिख दिया गया है। तो stability in the physical and mental development, development of the mental abilities, the nature of a strong curiosity, the relationship to the real world, okay, tendency to participate in a group sport, interest in a creative world, self reliance, okay. Next one is the commencement of the formal educations और कॉम्पिटिटिव स्पिरिट, ओके। तो ये दोस्तों हो गई बाल्यावस्था की विशेषताएं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों कि बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए और शिक्षा के स्वरूप की प्रकृति कैसी होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए जिज्ञासा की संतुष्टि, शिक्षा इस प्रकार हो कि बच्चे के क्वेश्चंस को आप फुलफिल करें, उसकी जिज्ञासा को संतुष्ट करें, सर्टिफिकेशन ऑफ क्यूरियोसिटी, ओके। रचनात्मक कार्यों की व्यवस्था, वो उसमें रचनात्मक कार्य, ड्राइंग बनाना, कुछ गेम्स बनाना, प्रोजेक्ट्स बनाना, तो इन सारी चीज़ों की व्यवस्था होनी चाहिए। पर्यटन की व्यवस्था, पर्यटन की व्यवस्था मतलब बच्चों को थोड़ा सा क्लास में से घूमने का, एक क्लास से दूसरे क्लास में थोड़ा फील्ड में ले जाके, तो पर्यटन की व्यवस्था थोड़ी सी होनी चाहिए, ठीक है, बाल अवस्था में शिक्षा का स्वरूप। और सामूहिक क्रियाओं का आयोजन, कई बच्चों को एक साथ रह के पढ़ाना जाए, पढ़ाया जाए, तो इस टाइप के बच्चे में इंटरेस्ट लेते हैं। संग्रह प्रवृत्ति का प्रोत्साहन, संग्रह प्रवृत्ति का प्रोत्साहन, ठीक है। Promotion of the collection instincts, मतलब उनसे ऐसा कहिए कि कि वो कलेक्शन इंस्टिंक्ट, मतलब कि कुछ चीज़ें कलेक्ट, ये आ, आ, गांधी जी की फ़ोटोज़ कलेक्ट करना, you know cyber cafe से निकलवा के लाना, तो ये एक संग्रह प्रवृत्ति का प्रोत्साहन उनको देना चाहिए। सामाजिक गुणों का विकास पे ध्यान देना चाहिए कि सामाजिक गुण का मतलब ये नहीं कि जाके राजनीति पे बात करें, छः से बारह साल के बच्चा क्या सामाजिक काम करेगा, लेकिन हाँ उन्हें स्टार्ट कर देना है कि इधर उधर डस्ट कचरे नहीं फेंकते, डस्टबिन का यूज़ करते हैं, ठीक है, इधर उधर स्क्रैचेस नहीं करते, लिखते नहीं, तो सामाजिक गुणों का विकास बाल्यावस्था में हो जाना चाहिए, शुरू हो जाता है। तो बाल्यावस्था की जो शिक्षा का स्वरूप है उसमें सामाजिक गुण को अध्ययन कराना चाहिए। सातवां दोस्तों, अध्यापकों का स्नेह युक्त व्यवहार। अब चूंकि बच्चे छोटे हैं तो बड़े प्यार से ही पढ़ाना पड़ता है, तो इसमें शिक्षा का स्वरूप अध्यापकों का स्नेह युक्त व्यवहार होता है, ठीक है। नैतिकता का विकास करना चाहिए बच्चों में, शारीरिक विकास और करके सीखने की विधि पर बल देना चाहिए। तो ये था दोस्तों दो इंपॉर्टेंट पॉइंट, शिक्षा का स्वरूप कैसे होना चाहिए और बाल्यावस्था की विशेषताएँ क्या है। बाल्यावस्था छः से बारह साल की अवस्था होती है कि शैशवावस्था के बाद और, और किशोरावस्था से पहले की अवस्था बाल्यावस्था कहलाती है। उम्मीद है दोस्तों थोड़ी बहुत हेल्पफुल रहेगी वीडियो को। देखिए जो भी अवस्थाएं हैं उसको ऐसे शॉर्ट वीडियो में देख लेंगे ताकि एग्जाम्स में आए तो कुछ, देखिए हर सबको पता है, I agree कि इसमें मैंने कोई नई चीज़ नहीं बता दी, ये सबको पता है, लेकिन हाँ एक चीज़ एग्जाम्स आने वाले हैं तो थोड़ा सा दिमाग में रिकलेक्ट हो जाएगा तो ईजिली लिखा जा सकता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे शैशवावस्था के बारे में, फिर नेक्स्ट वीडियो देखेंगे किशोरावस्था के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, जय हिंद जय भारत। कमेंट बॉक्स में बताइए जानकारी कैसी लगी आपको। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद जय भारत।